अगर आप डाइट में किसी ऐसी चीज़ को शामिल करते हैं जिससे आपके शरीर पर रिएक्शन होता है, उसे फूड एलर्जी कहा जाता है। दरअसल इम्यून सिस्टम फूड में मौजूद हानिकारक तत्वों को नष्ट करने में मदद करती है, जिससे शरीर में एलर्जी पैदा होती है। वैसे भी आजकल फूड एलर्जी के मरीजों की संख्या बढ़ती जा रही है। ऐसे में आप पाचन संबंधी समस्या, खुजली और सिर दर्द की समस्या से परेशान रहती हैं। कई लोगों को अंडे, मछली, दूध, नट्स और सोयाबीन तक से एलर्जी हो जाती है। पैक्ड फूड से भी कई लोगों को एलर्जी की समस्या हो जाती है। आमतौर पर शरीर में एलर्जी के लक्षण खाना खाते ही दिखने लगते हैं। आपका शरीर कुछ मिनटों से लेकर एक दो घंटों में ही संकेत देना शुरू कर देता है कि कुछ गड़बड़ है। वहीं कुछ एलर्जीज ऐसे भी हैं जिनके गंभीर लक्षण दिखने लगते हैं, जैसे कि जिन लोगों को अंडे से एलर्जी होती है उन्हें हल्की स्किन एलर्जी से लेकर के एनाफिलेक्सिस तक की परेशानी हो सकती है। तो सांस से जुड़ी जानलेवा स्थिति और बॉडी शॉक में भी चली जाती है। अब तक रिसर्च में ये पता चला है कि किस तरह से भोजन से शरीर में एलर्जी पैदा हो सकती है। एलर्जी के कारण स्किन पर चकत्ते, एक्जिमा, खुजली जैसी समस्या हो सकती है। कभी-कभी घरघराहट या सांस लेने में कठिनाई और सर्दी से भी परेशानी हो सकती है। आमतौर पर फूड एलर्जी के कारण मरीजों में उल्टी, दर्द, दस्त और कब्ज की शिकायत होती है। एलर्जी के कारण कुछ लोगों की आंखें रेड हो जाती हैं, स्वेलिंग हो जाती है। कई बार तो एलर्जी माइग्रेन और चक्कर आने का भी कारण बन जाती है।